हाय फ्रेंड्स, कल है निफ्टी का और सेंसेक्स का एक्सपायरी, यानी कि Monthly Expiry, मार्च सीरीज का Monthly Expiry 28 मार्च। अब देखो इस जगह पे हमें निफ्टी के ऊपर ट्रेड करना चाहिए या bank nifty के ऊपर ट्रेड करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको वो समझाने का कोशिश करूंगा, ओके। और सेकेंडली मैं बताऊंगा bank nifty का शानदार एक प्लेटफॉर्म बन रहा है और निफ्टी का भी शानदार प्लेटफॉर्म बन रहा है। आपको मैं दिखाने का कोशिश करूंगा कि बढ़िया ट्रेडिंग सेटअप आपको कहाँ पे बनेगा। और साथ में इस वीडियो में बात करेंगे कि 22,100 का कॉल के ऊपर क्या एनालिसिस जा रहा है और इस पुट के ऊपर क्या एनालिसिस जा रहा है। देखो मैक्सिमम कोई वीडियो आपको कॉल एंड पुट के ऊपर एनालिसिस करके नहीं दिखाता है, बट हम कोशिश करते हैं कि आपको कॉल एंड पुट के ऊपर एनालिसिस करके दिखाए। देखो सबसे पहले क्या है कि हम अगर कुछ दिन से फॉलो करें तो देख पा रहे हैं कि मॉर्निंग पे एक GAPDOWN ओपन होके मार्केट बुलिश बन रहा है, डाउन ओपन होके मार्केट बुलिश बन रहा है, डाउन ओपन मतलब फास्ट कैंडल इतनी बुलिश बन रहा है। तो ये होता है क्या, मार्केट का एक बिहेवियर होता है। ये क्या होता है, मार्केट का बिहेवियर होता है। कुछ दिन तक ना, कुछ दिन तक मार्केट कंटिन्यू इस बिहेवियर को, अ, बिल्कुल बनाए रखते हैं, ओके। अगर आप देखोगे तो इससे पहले कुछ दिन तक देखोगे तो हो सकता है कि मार्केट सुबह का कैंडल रेड बनाया फिर संभलाया, सुबह का कैंडल रेड बनाया फिर संभलाया, ओके, देख रहे हो आप। तो ऐसे ही मार्केट का एक बिहेवियर होता है। तो अभी जो बिहेवियर बना रखा है मार्केट ने वो बहुत क्लियरली हम पिछले 4 दिन से देख पा रहे हैं कि मार्केट फर्स्ट कैंडल ओपन होती पॉजिटिव, ओपन होती पॉजिटिव, ओपन होती, ताकि हम रिटेल ट्रेडर को डर लगे कि इतनी ज़्यादा भाग गया है, क्या आगे और भाग पाएगा। तो आप सिंपली तरीके से चार्ट को देखो कि मार्केट का रेजिस्टेंस कहाँ बन रहा है, ओके। ईजिली तरीका है, ईजिली, यानी कि 47,000 मैं आपको कंटिन्यू बताते हुए आया हूँ कि 47,000 एक रेजिस्टेंस लेवल है। हाँ, 46,700, 750 के ऊपर अगर जाएगा, इस लेवल को मैं बहुत क्लियरली बताया था कि इसके ऊपर मार्केट का जो नेक्स्ट लेवल जाता है वो नियर अबाउट 47,000 जो साइकोलॉजिकल लेवल बनेगा। ओके गाइज, देखो तो आज क्लियर वही होता हुआ दिखाई दिया। और लास्ट टाइम पे, लास्ट टाइम पे मैं यहाँ पे 46,700 का कॉल के ऊपर कंटिन्यू मैं आज एक एनालिसिस बिल्डअप कर रहा था और वो एनालिसिस आप लोगों के साथ बहुत जल्द मैं शेयर करूंगा, ओके। आप लोग अगर कंटिन्यू हर वीडियो को देखते रहोगे तो आपको मिल जाएगा वो, ओके। तो बहुत ही, बहुत ही एक्यूरेसी मिल रहा है मुझे उसके ऊपर, आ, वो डेटा एनालिसिस में आपके साथ मैं आगे जरूर शेयर करूंगा bank nifty option, option data analysis के ऊपर कॉन्फिडेंस, ओके, कैसे बढ़ाओगे आप। चलो तो, अ, निफ्टी के लिए बहुत ज़्यादा, bank nifty के लिए बहुत खास बताने का कुछ भी नहीं है, मैं ज़्यादा फोकस करूंगा आज के वीडियो में निफ्टी के ऊपर। तो न-, bank nifty में यही बता रहा है कि इसके ऊपर GAPUP जंप होकर अगर मार्केट ओपन होता है तभी यहाँ से नेक्स्ट जर्नी इसका शुरू हो जाएगा। अदरवाइज अगर इसके बीच में होता है तो आप यहाँ से बहुत क्लियरली एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हो। मैं आपको बहुत क्लियरली एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। अब ये लेवल को गार्ड बांध लेना कल के लिए, ठीक है। इस लेवल को आप गार्ड बांध लेना कि ये कल के लिए मार्केट का एक बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेवल जोन है, ठीक है। अगर इस जोन से ऊपर रहेगा तभी हम इससे और पॉजिटिव जाएंगे, अदरवाइज इस जोन के बीच में हम खुश रहेंगे, ठीक है। अभी आपको समझ में आ रहा है, I hope कि समझदार लोगों को क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि मुझे जो जोन है अगर इसके ऊपर रहेगा, इसके नीचे ब्रेक नहीं होता है तो यहाँ से सपोर्ट बनाने का कोशिश करता है। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे अगर आपको गामा डेल्टा थीटा का कैलकुलेशन आता है तो बहुत अच्छा काम करता है वो, ठीक है। उसी के ऊपर मैं बना, बताऊंगा अभी आगे का जो रणनीति है हमारा, ओके। तो उसके कैलकुलेशन पे अगर आपको सही बैठता है तालमेल तो इसके ऊपर फर्स्टली टारगेट आपको यहाँ तक जाएगा, और यहाँ पे अगर बियरिशनेस बनता है मार्केट का तो यहाँ से एक बियरिशनेस फील हो सकता है मार्केट को, ठीक है। तो जब तक ना इसके ऊपर स्टेबल हो रहा है तब तक इससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा ऊपर हम नहीं जा रहे हैं फिलहाल। तो यही एनालिसिस है। ऑन डे का चार्ट में क्या आ रहा है, देखो ऑन डे का चार्ट में देखें तो यही बिल्कुल बात आ रहा है कि इसके ऊपर हमें स्टेबल होना पड़ेगा, 47,000 के ऊपर स्टेबल होना पड़ेगा नेक्स्ट जर्नी के लिए, ओके। चलो अब मैं निफ्टी का चार्ट में आता हूँ। निफ्टी का चार्ट के ऊपर जो मैं दिखा रहा हूँ आपको, देखो लास्ट जो कैंडल है, लास्ट जो कैंडल है इसको अगर बात करें तो कुछ हद तक, कुछ हद तक ये क्या हो रहा है, कुछ हद तक ये, आ, बुलिश हरामी पैटर्न बनने जा रहा है। और बुलिश हरामी पैटर्न में होता क्या है कि इसका हाई ब्रेक होने के बाद मार्केट में एक बुलिशनेस आता है। तो यहाँ पे आप ऑन आवर्स या फिर वन डे का चार्ट समझने का कोशिश करो ताकि आपको बहुत क्लियरली दिखाई देगा। देखो क्या दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छा से एक चीज़ दिखाई दे रहा है यहाँ आपको, ठीक है। यह है वन आवर्स का चार्ट। खुद से टेक्निकल को समझने का कोशिश करो, खुद से टेक्निकल को समझने का कोशिश करो, ठीक है। दिख रहा हो आप क्या दिख रहा है, ओके। तो इस जोन को जब ब्रेक होगा तो यहाँ से मार्केट एक बहुत अच्छा टारगेट दे सकता है, बट ये टारगेट कब आएगा ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। देखो अभी के लिए ना, अभी के लिए मार्केट सपोर्ट बना चुका है 22,100। कल मैं बता रहा था आपको, देखो जो इस TELEGRAM CHANNEL पे मैं लास्ट ट्रेड दिया था कि मेरा बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप हो रहा है इस कॉल साइड में, ये लास्ट ट्रेड दिया था एक साइड आपने देखे होंगे, ओके। ये देखो, देखो टुडे लास्ट ट्रेड 22,100 का सी, ठीक है। तो इसका मैं क्या लिखा था, this is very powerful, this is very powerful trade as per our analysis. तो वो क्या क्या आज, क्या क्या आज, आज 150 में गया। देखो कल से मेरा पास वो स्ट्राइक प्राइस था और मैं इसके ऊपर इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंस था ताकि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करा दिया था मैं क्यों कॉन्फिडेंस हूँ। मार्केट 22,100 के ऊपर आने का चांसेस है मेरा, बताया था कि नहीं बताया था? आप कमेंट्स में बताओ दोस्त, जिन लोग हर रोज हमारा वीडियो को फॉलो करते हो, ओके। तो देखो कल के लिए जो सिचुएशन है वो बिल्कुल मैं लाइन ड्रॉ कर दिया हूँ 22,200, इसके ऊपर मार्केट को स्टेबल होना होगा। तो यहाँ से मैं 100 एंड 150 पॉइंट का फिर से एक पॉजिटिव मोमेंटम देख पाऊंगा, बट इसके नीचे रहेगा तो याद रखियो, याद रखियो जरूर कि Monthly Expiry है, काफ़ी परेशान होता है। Monthly Expiry है, मार्केट काफ़ी परेशान करता है मार्केट लोगों को। तो 22,100 आपको सपोर्ट बेस बन जाएगा और 22,000 के ऊपर प्लेटफॉर्म बनाएगा तभी यहाँ से 100 टू 150 पॉइंट का टारगेट आपको और मिल जाएगा, ओके। देखो फाइनली अभी मैं बात करूंगा 22,100 का सी के ऊपर और 22,000 का 200 का पी के ऊपर। देखो इसका बहुत क्लियरली सपोर्ट जोन कल मैं बताया था दोस्त, इसी के ऊपर मैं डिस्कस किया था, इसी के ऊपर डिस्कस किया था। जिन्होंने वीडियो देखे थे इस टाइम तक उनको क्लियर पता है कि देखो 70 80 लेवल ये जो जोन है ये इसका सपोर्ट जोन है। और फिर से बता रहा हूँ कल के लिए क्या जोन है इसका, कल के लिए ये जो ट्रेंड लाइन बन रहा है ये है इसका रेजिस्टेंस जोन। ध्यान से देखिएगा कि 2025 के ऊपर अगर स्टेबल हो गया ये तो यहाँ से फिर से 150 तक जा सकता है। 150 के ऊपर स्टेबल हो गया है तो यहाँ से फिर ये 180, 180 एंड 180 के बाद 200 ये जर्नी ये बना सकता है। आपको बेटर एंट्री पॉइंट कहाँ होगा ना, बेटर एंट्री पॉइंट इस जोन पे हो सकता है और better entry point 75 to 80 zone पे हो सकता है। स्टॉप लॉस बहुत ही पक्का स्टॉप लॉस है यहाँ पे, बहुत ही पक्का स्टॉप लॉस है कि आपको 60 के बिलो आ जाता है तो आपको स्टॉप लॉस लेना होगा। ये हो गया कॉल साइड। अब पुट साइड देखो, पुट साइड अभी तक क्या है वो लेवल तैयार नहीं हुआ है, ठीक है। तो मिनिमम पुट साइड 22,200 का पुट अगर हमें 80 के ऊपर देखो बढ़िया तो रहेगा, 100 के ऊपर स्टेबल होगा तभी, ओके, 100 के ऊपर स्टेबल होगा तो 130 तक का भी टारगेट आपको यहाँ से मिल सकता है। दिख रहा है आपको सिंपली टेक्निकल। आप प्राइस एक्शन को सीखो, प्राइस एक्शन को समझो और स्ट्राइक प्राइस के ऊपर प्राइस एक्शन भी काम करता है मेरी दोस्त, स्ट्राइक प्राइस के ऊपर भी काम करता है। तो हमें जो इंडेक्स है, इंडेक्स के साथ साथ स्ट्राइक प्राइस के एनालिसिस भी करना आना चाहिए, तभी आपको बड़ी रिजल्ट मिलेगा। ओके गाइज, निफ्टी वेटेज के ऊपर काफ़ी सारे न्यूज़ आया है, काफ़ी सारे चेंजमेंट होने वाला है, इसमें मार्केट के ऊपर भी थोड़ा सा हलचल मचने वाला है। तो मैं सारे चीज़ों के ऊपर वीडियो बना के आपको मार्केट के बारे में वाकिबल जरूर करूंगा, ठीक है। चलो गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आप समझ पा रहे होंगे कि OPTION चेन को भी मैं आपको समझाने का कोशिश किया मेरे ख्याल से। तो ये है OPTION चेन का सिनारीज। तो आज के वीडियो में इतना ही। आपको जिस टाइप का, जिस रिलेटेड का वीडियो चाहिए आप कमेंट्स में लिख सकते हो, मैं उसी रिलेटेड का वीडियो आपको प्रेजेंट करने का कोशिश करूंगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।